नमस्कार दोस्तों, हमारे राष्ट्रीय ध्वज के बारे में रोचक तथ्यों की श्रृंखला में आज का दूसरा अंश, जिसमें पहले अंश में हमने बताया था कि 15 अगस्त और 26 जनवरी को झंडा फहराने के जो अंतर होते हैं उनके बारे में पहला अंतर बताया था। आज इस श्रृंखला में हम आपको दूसरा अंतर बताने जा रहे हैं। 15 अगस्त को होने वाले मुख्य कार्यक्रम में देश के प्रधानमंत्री शामिल होते हैं और इस मौके पर प्रधानमंत्री ध्वजारोहण करते हैं। इस दिन प्रधानमंत्री ध्वजारोहण करके 15 अगस्त उन्नीस को हुए ऐतिहासिक घटना को सम्मान देते हैं। इसके पीछे भी एक वजह है कि 15 अगस्त को प्रधानमंत्री ही ध्वजारोहण क्यों करते हैं। पहले स्वतंत्रता दिवस पर कोई राष्ट्रपति नहीं थे। माउंटबेटन उस समय भी भारत के गवर्नर जनरल थे, जो कि राष्ट्रपति के समकक्ष थे। लेकिन एक ब्रिटिश अधिकारी को एक नए स्वतंत्र राष्ट्र का ध्वजारोहण रोहण नहीं करने दिया जा सकता था और इसी कारण यह कार्य सर्वसम्मति से एक व्यक्ति के हिस्से में आया, जो कि संयोगवश भारत की जनता के प्रतिनिधित्व कर रहे थे, भारत के प्रधानमंत्री। वहीं 26 जनवरी को होने वाले मुख्य कार्यक्रम में राष्ट्रपति ही झंडा फहराते हैं। अब यह सवाल जरूर उठेगा कि 26 जनवरी को राष्ट्रपति ही झंडा क्यों फहराते हैं, तो इसका जवाब है कि प्रधानमंत्री देश के राजनीतिक प्रमुख होते हैं, जबकि राष्ट्रपति संवैधानिक प्रमुख। देश का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। उससे पहले ना तो संविधान था ना राष्ट्रपति। इसी वजह से हर साल 26 जनवरी को राष्ट्रपति राष्ट्रीय ध्वज फहराते हैं। तीसरा अंतर जानने के लिए इस श्रृंखला में और इस चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।